गुड इवनिंग स्टूडेंट, आप सभी विद्यार्थियों का मैं एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका EAD परिवार में। आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। जैसे कि आप लोगों को पता है कि बच्चा हमारे डेली शाम को आपका UPPCL के लिए जो क्लास चल रही थी उसी को कंटिन्यू करते हुए, लेकिन आज के उसमें बच्चे आपका सेट नहीं बनाएंगे, तो डायरेक्टली हम लोग क्या रखेंगे बच्चे आपका यहाँ पर लगभग लगभग आपके 50 से 55 जितने भी सवाल होंगे वो आपका क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। तो आज अलग अलग सेट नहीं बनाएंगे, आपका थोड़ा सा दिक्कत हो गई थी तो इस वजह से सेट नहीं बना पाए मैं। तो आगे चलते हैं हम लोग आज के सवालों की ओर। पहला सवाल जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है ना। फर्स्ट सवाल जो आपको देखने को मिलेगा वो देखिएगा कौन सा सवाल आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। कि पूर्व फुटबॉल खिलाड़ी फर्नांडो बच्चा रिक्सेशन, यहाँ पर क्या दिया गया, रिक्शन का जो हाल में निधन हो गया वह कौन सी कंट्री को रिप्रेजेंट करते थे। तो यहाँ पर कौन सी कंट्री आएगी हमारी, तो यहाँ आएगा आंसर हमारा कौन सा, वो नीदरलैंड को। याद रखिए कौन सी कंट्री को बच्चा आपका, नीदरलैंड को, बिल्कुल ठीक है। आवाज आ रही है ना, साउंड वगैरह का इश्यू तो नहीं है बच्चा आपका, चलेगा। नेक्स्ट सवाल पर बढ़ेंगे। अगला सवाल देखिएगा, भूकंप की उत्पत्ति के बिंदु को कहा जाता है, जहां से बच्चा भूकंप की उत्पत्ति होती है उस पॉइंट को क्या कहा जाता है। The point which origin आपका अर्थक्वेक is the called, तो उसे क्या कहा जाता है आपका, उस बिंदु को कहा जाता है आपका क्या, बिल्कुल देखिएगा उसे कहा जाता है हमारा फोकस कहा जाता है उसे, ठीक है। अब देखिएगा जहां से इसका यानी कि सरफेस के अंदर की बात कर रहा है आपका, सरफेस के अंदर की बात कर रहा है जहां से बच्चा क्या होता है भूकंप की उत्पत्ति होती है। अगर सर देखिएगा, अगर मैं बात करूंगा आपका सरफेस पर जहां पर, तो याद रखना वहां पर एपिसेंटर का है सतह पर, ठीक है। ये कहां पर, ये जो हमारा क्या कहा है सतह के अंदर की बात कर रहा हूं मैं, तो वहां फोकस कहेंगे, जबकि सतह पर इसे क्या कहेंगे, एपिसेंटर कहेंगे उस पॉइंट को, ठीक है। चलेगा, जिसे हम लोग कहते हैं केंद्र बिंदु। विश्व शिक्षक दिवस के रूप में प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। विश्व शिक्षक दिवस के रूप में प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो अगर भारत में बात करेंगे हम लोग, भारत में क्या मनाया जाता है आपका, यहाँ पर क्या दिया गया, तो याद रखिएगा विश्व कब मनाया जाता है आपका 5 अक्टूबर को, और भारत में 5 सितंबर को, ठीक है। भारत में कब मनाया जाता है आपका 5 सितंबर को, जबकि विश्व वर्ल्ड टीचर डे के रूप में जो सेलिब्रेट किया जाता है आपका, तो वो कब किया जाता है, 5 अक्टूबर को किया जाता है, ठीक है ना। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगला सवाल, यूरोपियन यूनियन के वर्तमान समय पर अध्यक्ष कौन है? Who is the current president of European Commission? European Commission के वर्तमान समय पर अध्यक्ष कौन है, ऐसा सवाल हमसे पूछा जाए तो हमारा आंसर क्या बनेगा? तो यूरोपियन आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है, तो देखिएगा आपका राइट आंसर क्या बनेगा बच्चा आपका यहाँ पर, यानी कि यूवी बच्चा आपका डेरलेन, ठीक है समझो, यानी उर्सुला वॉन जो आपका क्या है डेरलेन वर्तमान समय पर यूरोपियन आयोग के कमीशन का क्या है अध्यक्ष है, ठीक है ना। यूरोपियन जो कमीशन है बच्चा उसके क्या है अध्यक्ष है। चलेगा अगला सवाल देखते हैं हम लोग, यहाँ पर दिया गया कि 1906 के दौरान भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान अप्रैल उन्नीस छह में साप्ताहिक युगांतर की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? या आपसे पूछा जाता है कि जब फ्रीडम मूवमेंट चल रहा था भारत में, उस दौरान जो 1906 में साप्ताहिक युगांतर की जो शुरुआत की गई थी, ये किसके द्वारा की गई थी? तो ये की गई थी आपका किसके द्वारा? बिल्कुल देखिएगा यहाँ पर बी आंसर आएगा। बद समझो आपका वारिंद्र कुमार घोष और भूपेंद्र नाथ दत्त के द्वारा की गई थी। समझो वारिंद्र कुमार घोष और भूपेंद्र नाथ बच्चा किसके द्वारा? दत्त के द्वारा की गई थी। ये ध्यान दीजिएगा, आपका बी आंसर बनेगा यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे, माउंट एकांकागुआ पर चढ़ने वाली सबसे कम उम्र की लड़की कौन है? माउंट अकांकागुआ का नाम सुना आपने? Who become the youngest girl to climb यहाँ पर माउंट अकांकागुआ, ठीक है ना, क्लाइंब बच्चा आपका माउंट अकांकागुआ। देखिएगा अगर मैं यहाँ पर माउंट अकांकागुआ की बात करूंगा तो वर्ल्ड की सबसे लंबी रेंज कौन सी रेंज होती है हमारी? तो एंडीज पर्वतमाला। कौन सी हमारी? एंडीज पर्वतमाला, ठीक है। और एंडीज की सबसे हाईएस्ट पीक कौन सी है? एंडीज जो रेंज है बच्चों उसकी सबसे हाईएस्ट पीक कौन सी है? तो इसकी सबसे हाईएस्ट पीक है आपका अकांकागुआ, जो आपको कहां पर देखने को मिलेगा? तो जो चिली कंट्री है, समझो दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप के अंदर जो चिली कंट्री है वहां पर आपको ये एंडीज रेंज आपका काफी कंट्रियों में फैली है। लेकिन अकांकागुआ जिसमें कहता हूं हिमालय रेंज आपका अफगानिस्तान से म्यांमार तक फैली है, और उसकी सबसे हाईएस्ट पीक कहां पर आपका एवरेस्ट नेपाल के अंदर है। तो उसी तरह से एंडीज रेंज दक्षिण अमेरिकी बहुत सारी कंट्रियों में है, लेकिन उसकी सबसे हाईएस्ट पीक अकांकागुआ कहां पर है? चिली के अंदर। और इस पर चढ़ने वाली सबसे कम उम्र की लड़की कौन बनी? काम्या बच्चा आपका कार्तिकेयन। ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर आएगा आपका। काम्या बच्चा आपका क्या आएगा? कार्तिकेयन आएगा, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या बनेगा आपका? डी बनेगा। नेक्स्ट देखेगा 1920 में भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? One of the following was बच्चा आपका first president of Indian Trade Union Congress is 1920। 1920 में कौन थे? 1920 में भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? ऐसा सवाल आपसे पूछा जाए तो आपका आंसर क्या बनना चाहिए? तो यहां पर आंसर आएगा आपका लाला लाजपत राय। समझो कौन सा आएगा यहाँ पर? लाला लाजपत राय, यानी कि सी आंसर आएगा, ठीक है ना। जो जब सॉरी बच्चा आपका देखेगा जो ट्रेड यूनियन कांग्रेस था, अब अगर ट्रेड यूनियन की बात करेंगे आप लोग तो एन एम जोशी वो अलग है आपका, ये भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस है और वो आपका 1920 का ट्रेड यूनियन था जो आपका वो एन एम जोशी वाला, वो अलग सवाल है। ये कौन सा आपका लाला लाजपत राय, ठीक है ना। भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के पहले जो अध्यक्ष बने 1920 में, और अगर स्थापना की बात करेंगे तब आएगा आपका एन एम जोशी, ठीक है। चलेगा नेक्स्ट देखेगा, मानव शरीर की ग्रंथियों में कौन सा ग्रोथ हार्मोन्स का उत्पादन करता है?
सोमेटोट्रोपिन की बात की गई यहाँ पर, सोमेटो बच्चे क्या आएगा, ट्रोपिन, ठीक है, इसका निर्माण कौन करता है, इसे प्रोड्यूस कौन करता है, ऐसा सवाल हमसे पूछा जाए तो हमारा आंसर क्या होना चाहिए, तो हमारा आंसर बनेगा सर कौन करता है यहाँ पर, जो थायराइड जो ग्लैंड होती है ना वही करेगी आपका। नेक्स्ट बढ़ेंगे, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सीएसओ की स्थापना कब हुई थी? सीएसओ जो भारत में क्या करता है आपका, राष्ट्रीय आय का आकलन करने का काम किसका होगा, तो केंद्रीय संगठन जो आपका स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन है, सेंट्रल आपका स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन यानी कि केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सीएसओ। और सीएसओ की अगर हम लोग बात करेंगे तो इसकी स्थापना कब हुई थी, उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी। जो भारत में क्या करता है आपका, नेशनल इनकम को एस्टिमेट करता है आपका, ठीक है ना, राष्ट्रीय आय का आकलन करता है, ठीक है। आगे देखेगा, उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित निम्नलिखित में से कौन से आर्टिकल में दिया गया? उपराष्ट्रपति का चुनाव के संबंध में यहाँ पर जो बातें की गई आपका, वो कौन से आर्टिकल में बात की गई आपकी, तो याद रखिएगा कहाँ पर की गई आपका, आर्टिकल 66 में। और ये भी पूछा जाता है आपका कि जो राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष होते हैं वो कौन होते हैं, बिल्कुल आपका भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं, ठीक है ना, राज्यसभा के पदेन अधिकारी। लेकिन एक चीज याद रखिएगा, ये राज्यसभा के मेंबर नहीं होते हैं, राज्यसभा के सदस्य नहीं होते हैं, ये भी तो साथ में याद रखना आप लोगों को, समझो। चलेगा, अगला सवाल देखिएगा, सवाल क्या दिया गया कि निम्नलिखित में से किस वर्णक के कारण व्यक्ति की आंख, समझो आंखों का जो रंग होता है, भूरी आंखें, नीली आंखें या काली आंखें दिखाई देती है। Which of the following pigment which आपका कॉज आइज कलर, समझो ब्राउन हो चाहे ब्लू हो या ब्लैक हो, ये किस कारण बच्चा आपका, तो याद रखेगा क्या दिया गया, कॉर्निया दिया गया, समझो आइरिस दिया गया यहाँ पर, तो मुझे तो याद है बच्चे किस कारण होती है, तो ये होती है आइरिस के कारण, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट जो कलर की होती है। और साथ ही साथ आइरिस के बारे में बताया जाता है कि यानी कि जो पुतली भी कहते हैं, हिंदी में क्या कहते हैं, पुतली भी कहते हैं, जो क्या करता है, प्रकाश जो लाइट जो आंख में पड़ती है उसे कंट्रोल करने का काम भी करता है, समझो। यही क्या करेगा आपका, जो हमारी आंख में जो लाइट पड़ती है ना, उस लाइट को कंट्रोल करने का काम भी यही करेगा, ठीक है। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे, अजंता और एलोरा की गुफाओं में जो चित्रकारी किस कला के विकास का सूचक होता है आपका, क्या दिया गया, जो अजंता और एलोरा की गुफाएं कहां पर, हमारे महाराष्ट्र के अंदर है, तो यहाँ पर कौन सी चित्रकला जो आपका, ठीक है, ये किसके द्वारा बनाया गया था, तो राष्ट्रकूट शासकों के द्वारा, समझो किसके द्वारा आपका, राष्ट्रकूट शासकों के द्वारा बनाया गया था अजंता और एलोरा की जो गुफाएं हैं, ठीक है ना। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले सवाल पर। सवाल नंबर देखेगा।
किस वॉइसरॉय के शासनकाल में पहला फैक्ट्री अधिनियम आया था? लेकिन हमसे पूछा जाता है, और आज ही मैं पढ़ा भी रहा था इसे, जो हमारे ऑफलाइन स्टूडेंट है उन्हें इसके बारे में बताया भी था मैंने कि भारत में 1881 में पहली बार 1881 में क्या आता आपका फैक्ट्री अधिनियम आता है। और ये फैक्ट्री अधिनियम किसके समय पर आता है? तो 1881 में कौन था हमारा? लॉर्ड रिपन के समय पर। समझो, लॉर्ड रिपन के समय पर। देखेगा, उसके साथ साथ क्या याद रखना आपको, भारत में 2021 में जनगणना होनी थी। अब ये जनगणना की शुरुआत कब से हुई, ये भी तो पूछेगा एग्जामिनर कि भारत में जनगणना की शुरुआत कब से हुई, तो 1872 में लॉर्ड मियो के समय पर। समझो 1872 में लॉर्ड मियो के समय पर भारत में जनगणना की शुरुआत होती है। लेकिन जो नियमित जनगणना आपके प्रत्येक 10 वर्ष के बाद जो जनगणना हो रही है आपकी, ये हुई थी किसके समय पर? लॉर्ड रिपन के समय पर ही 1881 से। जैसे आपका 2001 में हुई, फिर आपका 11 में हुई, फिर 21 में, फिर इसके बाद 31 में होगा आपका। तो ये जो शुरुआत हुई आपका, तो इसकी शुरुआत कब से हुई आपकी? तो ये 1881 से, यानी एक 10 साल के जो अंतराल में, नियमित अंतराल में हो रही है आपका, तो 1881 से इसकी शुरुआत होती है। नेक्स्ट देखेगा सवाल नंबर 15 दिया गया कि ग्लोबलाइजेशन का अर्थ क्या होता है, वैश्वीकरण का मतलब क्या होता है, व्हाट डज बच्चा आपका ग्लोबलाइजेशन मीन्स, ठीक है ना। तो ग्लोबलाइजेशन का मतलब क्या होगा, इसका मतलब क्या होता है, अर्थव्यवस्था का एकीकरण, वित्तीय बाजार का बच्चा यहाँ पर एकीकरण दिया गया, घरेलू अर्थव्यवस्था का जो वैश्विक अर्थव्यवस्था के साथ एकीकरण, या अर्थव्यवस्था का विभिन्न खंडों के साथ एकीकरण। तो मुझे तो ये याद होगा बच्चा आपका, तो यहाँ आंसर क्या बनना चाहिए आपका, सी, घरेलू अर्थव्यवस्था का वैश्विक अर्थव्यवस्था के साथ एकीकरण इसका आंसर बनेगा। ग्लोबलाइजेशन का अर्थ क्या होगा, ठीक है ना, व्हाट इज बच्चा आपका ग्लोबलाइजेशन मीन्स, तो यहाँ पर सी आएगा, घरेलू अर्थव्यवस्था का वैश्विक अर्थव्यवस्था के साथ एकीकरण, ठीक है, सी आंसर बनेगा आपका। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर, वायरस के कारण निम्न में से कौन सी बीमारी होती है? वायरस के कारण निम्न में से कौन सी बीमारी होती है, ऐसा सवाल पूछा गया। इनमें से क्या इबोला वायरल डिजीज है, क्या एचआईवी वायरल डिजीज है, या सार्स दिया गया यहाँ पर, तो ये सभी के सभी क्या है, वायरल डिजीज है। चाहे इबोला हो, चाहे सार्स हो बच्चे, चाहे एड्स हो, ये सभी के सभी क्या है, ये सभी के सभी वायरस यानी कि जीवाणु जनित रोग है। विषाणु, जीवाणु नहीं, जीवाणु तो बैक्टीरिया होता है ना, विषाणु जनित रोग है। समझ लो ये जितने आपको ऑप्शन में दिए गए तो ये सभी के सभी। चलेगा सवाल नंबर हम लोग पहुंचेंगे आपका 17 की ओर। भारत का बादशाह उस समय पर कौन था जब ब्रिटेन में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है?
ब्रिटेन के अंदर ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है 1600 में, ठीक है ना। और इस समय पर भारत में, उस समय पर देखेगा भारत में जो शासक होता है तो दिल्ली का शासक कौन था? अकबर। अकबर 1605 तक रहता है, याद है ना आपको, 1605 तक अकबर का शासनकाल होता है और उसके बाद कौन बन जाता है आपका? जहांगीर बन जाता है। इतना बिल्कुल जरूर याद रखेगा, जहांगीर के शासनकाल में पहला अंग्रेज यात्री विलियम हॉकिंस आया था 1607-8 ईस्वी में, जिसने व्यापार के लिए क्या समझो आपका कि भारत में बच्चा व्यापार के लिए आपका जगह मांगा था, समझो सूरत के अंदर, याद रखेगा। तो या समझो आपका पूछा जाता है कि जिस समय पर ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कहां पर इंग्लैंड में हुई, तब भारत में कौन था उस समय पर? तो अकबर दिल्ली का शासक था, लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी का जो पहला बच्चा व्यक्ति अगर कोई जो यहाँ पर मुगल दरबार में आया वो कौन था? विलियम हॉकिंस था। विलियम हॉकिंस आपका किसके दरबार में आया था? जहांगीर के दरबार में 1607 और 8 के मध्य, ठीक है ना। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे। उसके बाद आए टॉमस रो आता है आपका, जहांगीर के दरबार में ही आता है टॉमस रो। कब आता है? 1516 में आता है, 1615 और 16 में आता है आपका, ठीक है ना। भारत में प्रत्येक वर्ष एकता दिवस मनाया जाता है यूनिटी डे के रूप में, नेशनल यूनिटी डे के रूप में हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। तो कब करते हैं नेशनल यूनिटी डे के रूप में? तो प्रत्येक वर्ष 31 अक्टूबर को। अब 31 अक्टूबर को नेशनल यूनिटी डे, राष्ट्रीय एकता दिवस मनाए जाने का मुख्य कारण क्या है? इस दिन सरदार वल्लभ भाई पटेल की क्या होती है? बर्थ एनिवर्सरी होती है। और इसी दिन 2019 में हमारे दो केंद्र शासित प्रदेश बने थे, एक बना था आपका जम्मू एंड कश्मीर और दूसरा कौन सा? लद्दाख। दो केंद्र शासित प्रदेशों का भी गठन किया गया था कब? 31 अक्टूबर 2019 को, सरदार वल्लभ भाई पटेल की बर्थ एनिवर्सरी पर। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने जो बच्चा आपका भारत में इन्हें सिविल सेवा का जनक भी माना जाता है, समझो, जिन्हें बच्चा आपका भारत का बिस्मार्क भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है कि जो रियासतें थी भारत में उन्हें भारत में विलय करने के लिए सबसे बड़ा रोल प्ले करा था सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, जिस कारण से उन्हें क्या कहा जाता है? भारत का बिस्मार्क भी कहा जाता है। और उसके साथ साथ उन्हें ये सरदार की उपाधि कब दी गई? तो 1928 में जब अंग्रेजों ने क्या कर दिया था बच्चे आपका, जो भू कर था, राजस्व कर था, उसे बढ़ा दिया जाता है। और नील की खेती के लिए किसानों को क्या किया जाता था बच्चे उस समय पर, उन पर दबाव बनाया जा रहा था नील की खेती के लिए, ठीक है। तो बारदोली यानी कि गुजरात के अंदर समझो यहां पर महिलाओं के द्वारा, समझो गुजरात के अंदर महिलाओं के द्वारा उन्हें क्या कहा गया था बच्चा, जो गुजरात की जो बारदोली महिलाएं थी, जस्ट उन बच्चे यहाँ पर थोड़ा सा दिक्कत आ गई, ठीक है ना।
वल्लभ भाई पटेल को क्या दी गई थी? गांधी जी के द्वारा सरदार की उपाधि दी गई थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। सवाल नंबर देखिएगा, भारत में बेरोजगारी के आंकड़ों को एकत्रित करना और प्रकाशित करता है, कौन करता है? तो ऐसा यहाँ पर देखिएगा किसके द्वारा किया जाता है, तो नेशनल जो नमूना सर्वेक्षण ऑर्गेनाइजेशन है, संगठन है, यानी कि नेशनल जो सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, एनएसएसओ के द्वारा, समझो एनएसएसओ के द्वारा किया जाता है। भारत में बेरोजगारी के आंकड़ों को एकत्रित और प्रकाशित करता है तो वो कौन करता है आपका? एनएसएसओ के द्वारा किया जाता है, ठीक है ना। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर। किस आंदोलन के दौरान सरदार पटेल को सरदार की उपाधि दी गई थी? अभी बात कर रहे थे हम लोग, तो यानी कौन सा आपका? बारदोली आंदोलन, समझो बारदोली सत्याग्रह। तो याद रखेगा उस समय पर गुजरात के अंदर जो बारदोली के यहाँ बारदोली जो जगह है, तो वहां की महिलाओं के कहने पर गांधी जी के द्वारा उन्हें क्या दी गई थी? सरदार की उपाधि दी गई थी, ठीक है ना। तो चलेगा अगला सवाल हमारा बनता है, सवाल नंबर आपका 21, नासा ने किससे संबंधित मिशन का नाम जूनो है? Name of the mission related to NASA is Juno. Juno mission जो जैसे भारत इसरो का आदित्य एल वन, तो सोलर जो आपका समझ सूर्य के आउटर साइड का क्या करना है स्टडी के लिए आदित्य एल वन इसरो के द्वारा मिशन को नाम दिया गया। उसी तरह से जूनो जो नासा का मिशन है तो वो किसकी स्टडी के लिए, तो यहाँ पर सैटर्न दिया गया, मार्स दिया गया हमारा, जुपिटर दिया गया, या नन ऑफ एबव, इनमें से कोई नहीं। तो मुझे तो याद है बच्चा आपका कहाँ पर, तो याद रखेगा जुपिटर। जो जूनो आपका मिशन था किसका? नासा का। नासा यानी कि अमेरिकन एजेंसी, अमेरिकन अंतरिक्ष एजेंसी का जूनो मिशन क्या था? जुपिटर का अध्ययन था, ठीक है ना। किसका अध्ययन होगा? जुपिटर का। नेक्स्ट बढ़ेंगे, सरदार पटेल ने हैदराबाद राज्य को भारतीय गणराज्य का हिस्सा बनाने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया था? उस समय पर गृह मंत्री थे, भारत के क्या थे? गृह मंत्री रह चुके थे, समझो, और उनके पास रियासती मंत्रालय भी था। आपको बताया कि जम्मू एंड कश्मीर का विलय पत्र के आधार पर, जूनागढ़ का सहमति पत्र के आधार पर और हैदराबाद को पुलिस कार्रवाई के आधार पर भारतीय गणराज्य में शामिल किया गया।
तो हैदराबाद राज्य पर जो ऑपरेशन चलाया गया था उस समय पर, तो कौन सा ऑपरेशन बच्चा आपका पोलो, ऑपरेशन पोलो याद रखिएगा। ऑपरेशन पोलो के आधार पर यहाँ पर क्या किया गया था, जो हैदराबाद रियासत थी उसे भारत में क्या किया गया आपका विलय किया गया, पुलिस कार्रवाई से भारतीय संघ में उसे शामिल किया गया, ठीक है ना, किसे, हैदराबाद को। नेक्स्ट बढ़ेंगे डॉक्टर अब्दुल, समझो यहाँ पर अब्दुल कलाम भारत के राष्ट्रपति थे। डॉक्टर बच्चा APJ Abdul Kalam, doctor APJ Abdul Kalam Bharat के कौन से नंबर के राष्ट्रपति रह चुके हैं। उनकी ऑटोबायोग्राफी विंग्स ऑफ फायर और उन्हें मिसाइल मैन के नाम से भी जानते हैं, भारत में मिसाइल मैन के नाम से भी जानते हैं। तो ये भारत के कौन से नंबर के राष्ट्रपति रह चुके हैं? नौवें राष्ट्रपति, दस, दसवें, ग्यारहवें या बारहवें राष्ट्रपति? तो याद रखिएगा यहाँ पर आंसर क्या बनेगा हमारा, तो सी आएगा ग्यारहवें राष्ट्रपति के रूप में। डॉक्टर अब्दुल कलाम आजाद भारत के कौन से ग्यारहवें नंबर के राष्ट्रपति रह चुके हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट चलेंगे अगले सवाल पर। अगला सवाल देखिएगा, एक वायरस, समझो एक वायरस प्रोटीन सेल के अंदर डीएनए और आरएनए जीनोम से बना होता जिसे कहा जाता है। एक वायरस प्रोटीन सेल के अंदर डीएनए और आरएनए जीनोम से बना होता है जिसे कहा जाता है कैप्सिड, होस्ट बच्चे यहाँ पर इवोल्व दिया गया या जमीन, तो मुझे याद है इसे कैप्सिड कहा जाता है, ठीक है ना। कैप्सिड ए जो एक वायरस होता है, और वायरस मैंने आपको बताया था कि ये दोनों में आएगा आपका, एक नॉन लिविंग में भी आएगा और लिविंग में भी आएगा, क्योंकि हमारे एनवायरनमेंट में न जाने कितने वायरस है, लेकिन उसकी लाइफ साइकिल तब शुरू होती है जब वो किसी लिविंग सेल में एंटर करता है, जब वो किसी जीवित कोशिका में एंटर करता है तब जाके उसकी क्या होती है, ग्रोथ होना शुरू, लाइफ साइकिल शुरू हो जाती है। उससे पहले तो क्या आपका, यानी कि उसे हम लोग क्या कह रहे हैं, निर्जीव कह रहे हैं, नॉन लिविंग कह रहे हैं उसे, वो जीवित नहीं है, समझो। तो याद रखिएगा आपका कैप्सिड आएगा, ठीक है। चलेगा, वर्ष 2020 के लिए विजडन का प्रमुख क्रिकेटर के रूप में किसे नामित किया गया था? Who has been named as the Wisden leading cricketer of the year 2020? 2020 में किसे किया गया था आपका? तो जो लीडिंग प्लेयर थे आपके वो कौन थे बच्चा? बेन स्टोक, बिल्कुल बेन स्टोक यहाँ पर राइट आंसर बनेगा। समझो बेन स्टोक जो क्या है आपके इंग्लैंड टीम को रिप्रेजेंट करते हैं, और अभी आप लोगों ने इनका नाम का।
तो स्टूडेंट देखिएगा बच्चा आपका, ठीक है ना, तो क्योंकि देखिए आपका क्लासेस थोड़ा ज़्यादा होती है, इस वजह से ये दिक्कतें आ जाती है बीच बीच में, चलेगा। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या बनेगा आपका? एसेस। और एसेस से आपका एक सवाल और भी बनेगा कि जो अभी टेस्ट क्रिकेट का वर्ल्ड कप का नाम सुना आपने, टेस्ट क्रिकेट में जो वर्ल्ड कप की जो शुरुआत हुई है तो वो आपका 2019 में कहीं ना कहीं एसेस से शुरू हुई थी, समझो जो एसेस सीरीज होती है ना हमारी, तो वहीं से इसकी शुरुआत भी हुई थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। सवाल नंबर देखिए 28, वर्तमान समय पर सार्क में सदस्य राष्ट्र नहीं है, इनमें से कौन सा जो सदस्य नहीं है, ऐसा पूछा गया कि सार्क का बच्चा आपका सदस्य नहीं है, तो यहाँ पर कौन सा नहीं आएगा? म्यांमार नहीं आएगा। सार्क साउथ एशियन जो एसोसिएशन रीजनल कॉरपोरेशन, इसकी स्थापना उन्नीस सौ पिचासी में होती है और मुख्यालय कहां पर आपका, यानी कि काठमांडू नेपाल के अंदर। क्यों पूछा जाएगा? क्योंकि अभी सार्क जो स्वास्थ्य मंत्रियों की बैठक कहां पर हुई थी? भारत के अंदर हुई थी। भारत ने इसे होस्ट करा। इसमें पाकिस्तान मेंबर है, इसमें मालदीव मेंबर है आपका, यहाँ पर नेपाल है, इंडिया, श्रीलंका, अफगानिस्तान, भूटान और बांग्लादेश इसमें क्या है, सदस्य राष्ट्र है, लेकिन इसमें म्यांमार आपका सदस्य राष्ट्र नहीं है, ये भी याद रखेगा आप लोग, ठीक है ना। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर, सवाल नंबर 29, किस कंपनी के द्वारा मौसम ऐप जो डार्क स्काई बच्चा उसका क्या कर दिया गया, अधिग्रहण कर दिया गया? तो कौन सा होगा आपका, किस कंपनी के द्वारा? तो ये किया गया आपका किसके द्वारा, बिल्कुल जो एप्पल कंपनी है, एप्पल कंपनी के द्वारा जो मौसम ऐप बच्चा आपका डार्क स्काई, इसका अधिग्रहण कर लिया गया, ठीक है, चलेगा। नेक्स्ट देखिएगा, जो राउंड टेबल थे आपके, second round table conference take place, यानी कि ये किस वर्ष समय हुआ था आपका, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन किस वर्ष होता है और किस समय पर हुआ था? तो समय था हमारा कौन सा यहाँ पर, तो आएगा आपका 7 सितंबर उन्नीस सौ बच्चा आपका इकतीस में। तीन आपके गोलमेज सम्मेलन होते हैं, राउंड, राउंड टेबल जो आपका बैठक होती है 7 सितंबर 1931 को होता है, ठीक है। आगे देखिएगा, गैलापागोस द्वीप समूह में से किस देश ने आपातकाल की घोषणा करी है? गैलापागोस द्वीप समूह में किस देश ने आपातकाल की घोषणा करी है? मैंने आपको बताया था प्रशांत महासागर से लगा हुआ गैलापागोस द्वीप में 2020 में क्या होता है, वहां पर कुछ कंटेनर लीक हो जाते हैं, जिससे एनवायरनमेंट में जहरीली गैस आपकी क्या हो जाती है, रिलीज हो जाती है, और इस कारण यहाँ की वजह जिस कंट्री का उस पर अधिकार है तो किसका, इक्वाडोर, इक्वाडोर का गैलापागोस पर आपका अधिकार है, तो इस कारण से उसे क्या कहा जाता है वहां पर, समझो कि आपातकाल की घोषणा की जाती है।
2020 के और 21 के एग्जामों में जो हमें देखने को मिला, गैलापागोस पूछा, ग्रीनलैंड के बारे में पूछा, माजुली द्वीप के बारे में पूछा गया, बोगनविले के बारे में पूछा गया, बोगनविले आइलैंड कहां पर है? तो बोगनविले इसलिए पूछा क्योंकि वहां पर न्यू गिनी से अलग होकर बोगनविले क्या बनने वाला था आपका, एक नई कंट्री बनने वाला था। अभी बना नहीं आपका, लेकिन याद रखें कहां पर है वो, तो वो आपका आएगा ओशनिया कॉन्टिनेंट के अंदर, कौन सा, बोगनविले, जिस पर किसका अधिकार था आपका, न्यू गिनी का, और कौन से आपका सी के अंदर है, तो सोलोमन सी के अंदर आपको देखने को मिलता है। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे, सवाल नंबर देखिएगा आपका 32, यूनेस्को की कार्यकारी भाषा कौन सी है? जो यूनेस्को की कार्यकारी भाषा है वो कौन सी है, ऐसा पूछ रहा आपसे। तो पहले तो यूनेस्को देखेगा, यूनेस्को यानी कि United Nation Education Science and Cultural Organisation, ठीक है ना। यूनेस्को का मतलब क्या होगा, United Nation Science and Cultural Organisation, इसका मतलब है, ठीक है। देखिए आप सभी विद्यार्थी यहाँ पर सभी लोगों को अभी तक जितनी चीजें मैंने बताई होगी, बिल्कुल बिल्कुल देखिए सारी चीजें आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक है ना। जितने भी चीजें आप लोगों को बताए बच्चा, एक एक चीज आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है, सारी चीजें आप लोगों को यहाँ पर बता रहा हूँ, ठीक है। तो आप सभी विद्यार्थी क्लास में बिल्कुल निरंतर बने रहे और आप रेगुलर प्रैक्टिस करते रहेगा, ये समय इस समय पर प्रैक्टिस करने का, ठीक है ना। तो देखिएगा जो यूनेस्को की जो भाषा है वो कौन सी है आपकी, अंग्रेजी, इंग्लिश और फ्रेंच है, ठीक है, जो कार्यकारी भाषा है यूनेस्को की। यूनेस्को जो विश्व विरासत के लिए जाना जाता है आपका, यूनेस्को के द्वारा क्या किया जाता है आपका, वर्ल्ड हेरिटेज समिट, प्रत्येक वर्ष विश्व विरासत सम्मेलन का आयोजन कराया जाता है, किसके द्वारा, यूनेस्को के द्वारा। तो यूनेस्को का जो मुख्यालय वो कहां पर है, पेरिस के अंदर। वर्ल्ड हेरिटेज समिट 2020 में कहां पर आयोजन हुआ, आप लोग कमेंट्स बॉक्स में लिख के भेजिएगा कि 2020 में विश्व विरासत सम्मेलन कहां पर हुआ, जो 19 में आपका अजरबैजान की कैपिटल बाकू में हुआ था। तो 2020 में इसे किसने होस्ट करा, कमेंट्स बॉक्स में लिख के भेजिएगा। देखता हूं कौन से बच्चे यहाँ पर आंसर दे रहे हैं। समझो जितने विद्यार्थी यहाँ पर लाइव है देखेगा, समझो बिल्कुल देखेगा आपका क्या पूछा गया आपसे कि यूनेस्को का जो विश्व विरासत सम्मेलन 2020 में हुआ वो कहां पर आयोजित हुआ, 2020 में, 2020 में नहीं हुआ, ठीक है ना।
2020 में इसे फूजू शहर कहां पर चाइना में होना था, लेकिन नहीं हुआ, जो अब आपका 2021 में हो होगा ऐसा कहा गया, अभी तक हुआ नहीं आपका, ठीक है। यूनेस्को का विश्व विरासत सम्मेलन, ठीक है, इससे दो कंट्रियां बाहर हो चुकी है, इजराइल और अमेरिका। यूनेस्को से इजराइल और अमेरिका दो देश यहां से बाहर हो चुके। आगे देखिएगा, खिलाड़ियों हेतु भारत में सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है? यहां पर क्या दिया गया, हाईएस्ट बच्चा sports award in India for sportsman. समझो भारत में सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है जो खिलाड़ियों को दिया जाता है? द्रोणाचार्य पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार या पद्मश्री। तो यह आंसर क्या बनेगा आपका, राजीव गांधी खेल पुरस्कार। यदि आप भारत में एथलीट होते तो आपको सबसे बड़ा सम्मान राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया जाता। और इसकी शुरुआत कब से हुई आपकी? उन्नीस सौ इक्यानवे बयानवे से हुई। प्रत्येक वर्ष ये पुरस्कार कब दिया जाता आपका? 29 अगस्त को। मेजर ध्यानचंद जी की क्या आती है उस दिन? बर्थ एनिवर्सरी आती है, ठीक है ना। इसी कारण से 29 अगस्त को हम लोग क्या मनाते हैं? स्पोर्ट्स डे, खेल दिवस के रूप में भी सेलिब्रेट करते हैं। और इसी दिन मनाया जाता है आपका क्या? खेल दिवस के रूप में। कब? 29 अगस्त को, ठीक है। और देखिएगा 2020 में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से पांच लोगों को क्या किया गया आपका? पुरस्कारित किया गया इसके लिए, ठीक है ना, सम्मानित किया गया। तो वो पांच कौन कौन है कमेंट्स बॉक्स में लिख के भेजेंगे। मनिका बत्रा का नाम बिल्कुल आएगा, समझो, रानी रामपाल का नाम वहां पर आएगा, रोहित शर्मा का नाम वहां पर आ रहा है आपका, तीन हो गए, अब दो और रह गए, दो का नाम बताना आपको। एक आपका समझो क्या है बच्चा, पैरा ओलंपिक से आपका मयप्पन करके आपका, ठीक है, चलेगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। सवाल नंबर देखिएगा आपका थर्टी फोर, सोलर कूलर में कौन से दर्पण का उपयोग किया जाता है? समझो तो कौन से किया जाएगा यहाँ पर? तो यहाँ आंसर आएगा हमारा बिल्कुल कौन के मिरर का, समझो अवतल दर्पण का, ठीक है, चलेगा। एक्यूवेरिन जो आपका एक्सरसाइज है ये किन दो देशों के मध्य है? एक्यूवेरिन जो आपका एक्सरसाइज है ये किन दो देशों के मध्य आयोजित तो होता है? तो ये दो देश कौन से है आपका? एक तो हो गया भारत और दूसरा कौन सा हो गया आपका? बिल्कुल मालवी, मालदीव। एक्सरसाइज आपका अगर पूछा जाए मालाबार, मालाबार एक नेवल एक्सरसाइज है जो जापान, अमेरिका, भारत और उसमें कौन भाग लेता आपका? तो उसमें बच्चा आपका इस बार ऑस्ट्रेलिया ने भी भाग लिया, समझो आपका जो मालाबार आपका एक्सरसाइज है। समुद्र शक्ति भारत और इंडोनेशिया के मध्य।
ये नेवल एक्सरसाइज आपका टाइगर ट्रंप, भारत और भारत की तीनों सेनाएं और अमेरिकी सेना के मध्य इसका आयोजन हुआ था आपका। टाइगर ट्रंप की बात कर रहा हूं, ठीक है। आगे देखिएगा वॉरेन आइलैंड कहां पर स्थित है? वॉरेन आइलैंड आपको कहां पर देखने को मिलता है? जहां पर आपको सैडल पीक भी देखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो इस वॉरेन आइलैंड में यानी कि आपका अंडमान निकोबार के अंदर, बिल्कुल बे ऑफ बंगाल के अंदर हमारा अंडमान निकोबार है। और अंडमान निकोबार को किस श्रेणी का जलमग्न हिस्सा भी कहते हैं? वो कौन सी श्रेणी है जिसका जलमग्न भाग क्या? अंडमान निकोबार। तो याद रखेगा हिमालय रेंज की जो चोटी है आपकी कहां पर? म्यांमार के अंदर। आराकान योमा का ही जलमग्न हिस्सा कहा जाता है किसे? अंडमान निकोबार को। ये भी याद रखेगा। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे सवाल नंबर सैंतीस की ओर। पंद्रहवीं शताब्दी में सबसे महत्वपूर्ण बच्चा आपका वितरणों में से, ठीक है ना, एक क्या बच्चा आपका अब्दुल रज्जाक सरकंडी बच्चा किस साम्राज्य से आता है, ठीक है। तो कौन से बच्चा आपका, तो ये आता है आपका कौन सा, बिल्कुल विजयनगर। और विजय नहीं में आप विजयनगर में आपका कौन आया था, मैंने बताया था ना, इटालियन यानी कि मार्को पोलो भी यहीं पर आता आपका, कहाँ पर, जो आपके साउथ इंडिया दक्षिण भारत में हमारे जो विजयनगर साम्राज्य था ना, तो वहां पर मार्को पोलो भी आया था। जैसे इब्न बतूता तो कहाँ से, मोरक्को से एमबीटी के दरबार में, मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में आया था कौन, तो वो इब्न बतूता था बच्चा आपका, ठीक है। चलेगा नेक्स्ट देखेगा आरोग्य सेतु ऐप। लॉकडाउन के दौरान अक्सर आपने नाम सुना था आरोग्य सेतु के बारे में। आरोग्य सेतु एप्लीकेशन जिसके लिए समझ जो आपको अलग अलग फीचर इसके अंदर थे समझो, और ब्लूटूथ इसमें आपका रेगुलर ऑन करके रखना था। तो आरोग्य सेतु एप्लीकेशन के द्वारा जो दिशा निर्देश यानी कि जो वहां पर डेटा दिया गया था, ठीक है ना, वो कितने समय तक रह सकेगा, तो 180 दिनों के अंदर। समझो कितने दिनों तक बचा आपका, तो 180 दिन तक वहां पर रह सकता है, ठीक है ना। आरोग्य सेतु जो ऐप था उसके अंदर डेटा 180 दिन तक क्या रह सकता है, संग्रहित रह सकता है। आगे देखेगा अंतरराष्ट्रीय चेरनोबिल आपदा जो संस्मरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। पहले तो हमें ये पूछा जाता है कि चेरनोबिल किस तरह की घटना थी, तो चेरनोबिल अपने आप में क्या थी आपका, एक एटॉमिक आपका क्या था, डिजास्टर था। एटॉमिक डिजास्टर का मतलब समझो यानी कि आपका चेरनोबिल जो एटॉमिक डिजास्टर था आपका, तो ये कब हुआ था, 26 अप्रैल को। एक परमाणिक आपदा थी कहां पर, यूक्रेन के अंदर। ये सवाल अब क्यों पूछा जा रहा है, क्योंकि 2020 में यहां पर कुछ हलचल देखी गई दोबारा से, इस कारण से ये आपका क्या आया, चर्चा में आया और हमारे लिए जीएस का सवाल बन के रह गया, ठीक है। चलेगा आगे बढ़ेंगे हम लोग सवाल नंबर 40 की ओर। सवाल नंबर 40 देखिएगा, डबल फॉल्ट शब्द किस खेल से संबंधित है?
डबल फॉल्ट जो आपका रिलेटेड टू ये किस खेल से संबंधित आपका, तो ये होगा आपका टेनिस से। जैसे रिंग शब्द बॉक्सिंग से जुड़ा हुआ आपका, रिंग का आपका आइस हॉकी से जुड़ा हुआ है, डायमंड बेसबॉल से जुड़ा हुआ है, वेलोड्रम साइकिलिंग से, चाइनामैन क्रिकेट से, ठीक है ना, गुगली आपका ये भी क्रिकेट से जुड़ा हुआ है, यॉर्क बच्चा आपका क्या होता है, ये भी क्रिकेट से जुड़ा हुआ है, समझो। तो उसी तरह से आपका डबल फॉल्ट टेनिस से जुड़ा हुआ शब्द है, ठीक है ना। चलेगा आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर क्या दिया गया बच्चा आपका ट्राइम्स दिया गया। निम्नलिखित में से ये किसका फुल फॉर्म क्या होता है, तो ये होता है बच्चा आपका क्या, बिल्कुल ट्रेड रिलेटेड बच्चा आपका इन्वेस्टमेंट मेजर्स की दिया गया यहाँ पर, ठीक है ना। तो ये आंसर है इस सवाल का। सभी विद्यार्थी वीडियो को लाइक भी करिएगा और जैसे जैसे आप लोग लाइव आते हो तो अपने दोस्तों के साथ क्लास को शेयर भी करिएगा। आने वाले सभी अपकमिंग एग्जाम के लिए, चाहे हमारी मॉर्निंग क्लास है वहां पर रिवीजन हो रहा आपका, इस वाली क्लास में भी मैक्सिमम हम लोगों ने यूपीपीसीएल को टारगेट करते हुए और UPPCL हमारा TG2 को देखते हुए, और रात में हमारा जो रेगुलर चल रहा है आपका लगभग हमारी 9 बजे की क्लास, तो उसमें हम लोग रेगुलर प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो सभी लोग बच्चा आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और क्लासों में जब भी समय रहे तो आप लोग लाइव बने रहे, ठीक है। चलिए आगे देखेगा, स्टार्च जो शर्करा पाचन के, के लिए बच्चे यहाँ पर दिया गया, ठीक है ना। तो यानी कि स्टार्च जो मंड होता है हमारे मुख में, जो शर्करा पाचन के, किसके द्वारा होता है, एमाइलेज दिया गया यहाँ पर, ठीक है ना, टाइलिन दिया गया, पेप्सिन दिया गया, लाइपेज, तो लार के द्वारा जो रिलीज की जाती है टॉयलिन बच्चा पर, ठीक है ना। टॉयलिन जो स्टार्च यानी कि ये मंड भी कहते हैं, और ये राइस में सबसे ज्यादा होता है, चावल में सबसे ज्यादा होता है स्टार्च, ठीक है। तो आप सभी को पता है ना कि कोई भी जब हम लोग प्लांट की बात करते हैं तो उसमें जो भोज्य पदार्थ होते हैं वो किस रूप में आपके, तो या तो स्टार्च के रूप में या सेलुलोज के रूप में क्या होता है, स्टोर होते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा आपका उसे पचाने के लिए हमारे जो लार से क्या निकलता है, टॉयलिन बचा रिलीज होती है, ठीक है। चलेगा आगे बढ़ेंगे हम लोग। दिसंबर 2021 में एशियाई युवा पैरा खेलों का आयोजन का कहां पर होगा, समझो ये आपका 2021 में तो कहां पर खेला जाएगा, ये खेले जाएंगे आपके कहां पर, बहरीन के अंदर। बहरीन का नाम आप लोगों ने कहां पर सुना होगा, बहरीन की जो कैपिटल सिटी है, बहरीन की जो राजधानी है वो क्या है, मनामा। और इसका नाम आपने कब सुना, 2018 में जो वर्ल्ड हेरिटेज समिट हुआ था, तो बहरीन की जो कैपिटल है मनामा, वहां पर हुआ था आपका।
बहरीन की कैपिटल क्या बच्चा आपका? Manama, capital city of Bahrain Manama. और 2018 में यहाँ पर क्या हुआ था आपका? वर्ल्ड हेरिटेज सम्मेलन का आयोजन हुआ था, ठीक है ना। चलेगा आगे देखिएगा, इंग्लैंड के सुपर बच्चा आपका स्टार फुटबॉल खिलाड़ी डेविड बेकम की, समझो डेविड बेकम की क्या है? ऑटोबायोग्राफी क्या है? तो इनकी ऑटोबायोग्राफी क्या होगी आपकी? तो इनकी रही आपका माई साइड, क्या है? माई साइड, ठीक है ना। इंग्लैंड के पहले आपसे पूछा जाएगा कि डेविड बेकम किस खेल से संबंधित है, तो फुटबॉलर आपका, समझो। नेक्स्ट बढ़ेंगे, सुपर 301 का संबंध किससे है? सुपर 301 जो अमेरिकी व्यापार कानून की वह धारा है जो वहां पर आयात पर क्या करेगा, उच्च सीमा शुल्क लगाने की शक्ति देता है। सुपर 301 क्या है आपका? जो अमेरिकी व्यापार कानून है वहां पर इस धारा के तहत क्या होगा, आयात पर जो वो बच्चे क्या कर रहे हैं आपका, इंपोर्ट कर रहे हैं, उस पर क्या करेंगे, उच्च शुल्क शुल्क लगाने की शक्ति प्रदान करते हैं। आगे देखिएगा सवाल नंबर कौन सा आएगा, सवाल नंबर 36, शरीर के लिए एंजाइम क्यों आवश्यक होते हैं? ये एंजाइम क्या होते हैं आपके, जितने भी बायोकेमिकल रिएक्शन होती है, बायोकेमिकल जो कितनी अभिक्रियाएं जो होती है उन पर उत्प्रेरक का काम करेगा। उत्प्रेरक मतलब आपका कैटलिस्ट का काम करेगा, कौन? एंजाइम, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या बनेगा आपका, ये ये जी यहाँ पर देखिए दिया गया ना आपका, if the catalyst बच्चा आपका कैटलाइज द बायोकेमिकल रिएक्शन, जितनी भी भौतिक जो क्रियाएं होती है, समझो जो भी आपका, ठीक है, जैविक जो क्रियाएं होती है शरीर में, उसमें एंजाइम क्या करेंगे आपका, कैटलिस्ट का काम करेंगे, ठीक है। मैं कहता हूं आपको पानी और नमक को घोलिएगा, समझो घुल रहे, फिर हमने नमक डाला, फिर घुल रहे, एक समय ऐसा आएगा जब वो पानी में घुलना बंद हो जाएगा, तो हम लोग क्या करेंगे उस समय में कैटलिस्ट के तौर पर कुछ चीज उसमें डाल सकते हैं, तो यानी वो क्या करेगा, उत्प्रेरक का काम करेगा, ठीक है ना। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले सवाल पर। सवाल नंबर सेवेंटी फोर्टी सेवन दिया गया, अर्जुन पुरस्कार जो भारत में स्पोर्ट्स में दूसरा सबसे बड़ा सम्मान है, तो इसकी शुरुआत कब से होती है, ऐसा सवाल पूछा जाएगा तो हमारा आंसर क्या होता है, अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत किस वर्ष से होती है, तो 1961 से होती है। द्रोणाचार्य पुरस्कार की शुरुआत कब से होती है, 1985 से होती है। द्रोणाचार्य पुरस्कार जो भारत में खेल प्रशिक्षण के लिए दिया जाता है, और कब, 29 अगस्त को। प्रत्येक वर्ष 29 अगस्त को ये पुरस्कार दिए जाते हैं आपके, इस कारण से सवाल पूछा जाएगा। आगे देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी मुद्रा या मुद्राएं कृत्रिम मानी जाती है? Following which currency consider the artificial currency, ADR, GDR, SDR. तो यहां पर क्या आएगा आपका, एसडीआर। आईएमएफ के द्वारा इसे क्या दिया गया आपका, समझो इसे कृत्रिम करेंसी के तौर पर भी, आर्टिफिशियल करेंसी के तौर पर भी माना गया था 1969 के बाद, लेकिन मान्यता नहीं दी गई आईएमएफ के द्वारा। और इसमें अब तक पांच करेंसी एसडीआर में सबसे लास्ट में चीन की कौन सी जुड़ी थी? युआन जुड़ी थी चीन की। एसडीआर का मतलब स्पेशल ड्राइंग राइट्स होता है आपका, समझो एसडीआर का मतलब क्या होगा आपका? Special drawing rights. नेक्स्ट बढ़ेंगे सवाल नंबर 49 की ओर। राजस्थान में स्थित जावर की खान किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? विच बच्चा आपका mineral is the Zawar mine in the Rajasthan. ये किसके लिए जानी जाती है? तो राजस्थान में ये किसके लिए आपका? जस्ते के लिए जानी जाती है। राजस्थान के अंदर ही हमारी खेतड़ी की खान किसके लिए? कॉपर के लिए जानी जाती है। मकराना किसके लिए? संगमरमर के लिए जाना जाता है। राजस्थान के अंदर जावर खान जिंक के लिए, मकराना बच्चा आपका मार्बल पत्थर के लिए, और खेतड़ी खान किसके लिए आपका? कॉपर के लिए राजस्थान में। ठीक है, चलेगा आगे देखिएगा फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? व्हाट इज द बच्चा आपका, ठीक है ना, फाइकोलॉजी में जैसे हम लोग माइकोलॉजी की बात करेंगे तो फंगस का होगा, इकोलॉजी में किसका करेंगे? पारिस्थितिकी का करेंगे हम लोग, समझो। तो उसी तरह से माइकोलॉजी में किसका करते हैं? कवक का, यानी कि फंगस का अध्ययन किया जाता है। ठीक है ना, माइकोलॉजी में किसका? फंगस का। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले सवाल पर। सवाल नंबर 51 दिया गया कि मिनीमाता डिजीज किस कारण होती है? यदि पानी में इस पिगमेंट की अधिकता हो गई तो क्या होगा? मिनीमाता डिजीज होगी। तो पारे की, यदि पानी में मरकरी जो ग्राउंड वाटर होता है उसमें मर्क्यूरी की बच्चा अगर मात्रा बढ़ गई तो कौन सा रोग होगा? मिनीमाता डिजीज होती है। हाइट नहीं बढ़ेगी, बौनापन, समझो बॉडी क्या हो जाएगी? टेढ़ी आड़ी तिरछी हो जाएगी, समझो। बच्चों में नाइट्रेट, देखो पानी में यदि नाइट्रेट की अधिकता हो जाती है तो ब्लू बेबी सिंड्रोम डिजीज होता है। पानी में यदि नाइट्रेट की मात्रा बढ़ जाएगी तो कौन सा रोग होगा? ब्लू बेबी सिंड्रोम डिजीज होगा। ठीक है, उसके बाद देखेगा पानी में यदि कैडमियम की मात्रा बढ़ गई तो कौन सा रोग होगा? इटाई इटाई नामक रोग होता है। नेक्स्ट देखिए अगला सवाल, सवाल नंबर 52, सारगोसो समुद्र का नाम पड़ा है। सारगोसो सागर जिसे सागर के मध्य सागर की उपमा दी गई है, सारगोसो सागर जिसे सागर के मध्य सागर की उपमा दी गई है, तो ये कहां पर स्थित है हमारा? तो ये आपका नॉर्थ अटलांटिक ओशन के अंदर, समझो नॉर्थ अटलांटिक ओशन के अंदर आपका, ठीक है ना। तो याद रखिएगा आपका किससे बना ये? बिल्कुल ड्यू टू एल्गी, यानी शैवाल से बना हुआ है ये सागर आपका, जो सागर के मध्य सागर सारगोसो सागर नॉर्थ अटलांटिक ओशन के अंदर आपको देखने को मिलेगा।
यहाँ पर बच्चा धीरज कुमार सर 2018 देखिएगा, धीरज कुमार बचेगा सर मेरा तो रिप्लाई दो, 2018 जेई कब होगा? मुझे देखेगा अभी तो हम लोगों ने 2018 का प्री का एग्जाम दिया था जिसका रिजल्ट आउट हुआ, समझो आपका 2019 का, तो यहाँ भी 2018 जेई का नहीं हुआ क्या? धर्मेंद्र कुमार बच्चा आप जिन्होंने मुझे यहाँ पर सवाल पूछा था, आपका सवाल क्या था कि सर 2018 पूछा या 19 पूछा आपने? 2018 पूछा या 19 पूछा, मैं देख लेता हूँ आपका कमेंट्स। 2018 जेई का देखिएगा बच्चा, अभी तो हमारा रिजल्ट निकला, ठीक है ना। अभी देखिए बच्चा हम लोग कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं, उसके बाद एंड में मैं आप लोगों से बात करूंगा। आगे देखिएगा सवाल नंबर 53, 1993 में कांग्रेस को छोड़ने के पश्चात सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? ठीक है, यहाँ पर पूछा गया बच्चा आपका किस दल की स्थापना की थी, ऐसा पूछा गया आपका। हाँ, UPPCL-JE पूछेगा ना तो अभी टीजी टू का एग्जाम खत्म होने के बाद, होली के बाद देख लीजिएगा आप लोग। अभी हमारे सामने एग्जाम है और एग्जाम होना ही होना है, ये चीज देख लीजिएगा आप लोग। हाँ, UPPCL-JE के एग्जाम पूछा आपने तो मैं वही कह रहा हूं आपका UPPCL-JE एग्जाम इसके बाद टीजी टू के बाद ही जेई का आपको एडमिट कार्ड आपके हाथ में रहेगा, समझ लो। तो आप लोग तैयार हो उसके लिए, ठीक है। चलेगा। तो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी, किसकी गई थी? फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी जब यहाँ पर समझो सुभाष चंद्र बोस क्या हुए थे आपके, यहाँ से अलग हो गए थे, ठीक है। किससे अलग हो गए थे? इंडियन नेशनल कांग्रेस से। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 54 दिया गया, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल जो कि असम गैस लीक की जांच के लिए गठित समिति के अध्यक्ष कौन बने थे? तो याद रखिएगा आपका कौन थे बच्चा आपका, ये देखो एनजीटी के द्वारा, ये एनजीटी के द्वारा बनाया गया था, एक बनाया गया था आपका भारत सरकार के द्वारा, तो एससीएल दास जो कमेटी थी वो भारत सरकार के द्वारा बनाई गई, और एनजीटी के द्वारा जो बनाई गई थी तो जस्टिस बच्चा बीपी कटेगी इसके क्या थे, अध्यक्ष थे। समझो भारत सरकार के द्वारा जो समिति बनाई गई थी असम के अंदर जो गैस रिलीज हुई थी उसके लिए, तो वो एससीएल दास समिति थी। और ये क्या आपकी जस्टिस बीपी कटेगी, ये किसके द्वारा, एनजीटी के द्वारा, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के द्वारा बनाई गई थी, ठीक है। चलेगा अगला सवाल, सवाल नंबर 55 दिया गया कि निम्नलिखित में से कौन सा एक जीव चावल के फसल में जैव उर्वरक का कार्य करता है? बायो बच्चा फर्टिलाइजर का काम करेगा किसमें, राइस क्रॉप में, समझो चावल की खेती में। तो क्या होगा आपका, ब्लू ग्रीन एल्गी, नीली हरी शैवाल की यहाँ पर बात की जा रही है, समझो नीली हरी शैवाल की यहाँ पर बात की जा रही है, ठीक है ना, ब्लू ग्रीन एल्गी आपका, ठीक है। चलेगा। और आज के लिए अंतिम सवाल होगा और इस सवाल का आंसर आप लोग कमेंट्स बॉक्स में लिख के भेजेंगे। एक एक सवाल आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है और 50 से ज्यादा सवाल हम लोग यहाँ पर कवर कर चुके हैं, ठीक है। आप सभी विद्यार्थियों को बताना चाहूंगा रात में नौ बजे आपकी क्लास चलती है एग्जाम 2021, उस क्लास में भी आप लोग लाइव रहेंगे। और मॉर्निंग में छः से लेकर सात जहां पर हमारा रिवीजन सेशन चल रहा है तो उसमें भी आप लोग रहेंगे रेगुलर क्लासों में। और 12 तारीख से टी जी टू वाले बच्चों के लिए मैराथन क्लास शुरू हो रही है, तो सभी बच्चे वहां पर पीडीएफ, बच्चा धीरज कुमार बच्चा अब तक तो पीडीएफ हमने प्रोवाइड नहीं कराई, देखेगा, बाकी आप लोगों को करंट का पीडीएफ मिलता है, ठीक है ना, इसका पीडीएफ नहीं दी जाती बच्चा आपको, और अब तक दी नहीं गई पीडीएफ आपको कभी भी, ठीक है ना। तो चलेगा, आज की क्लास को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं हम लोग रात में। कंप्यूटर की भी क्लास लगाएंगे, बिल्कुल बिल्कुल राजेंद्र यादव बच्चा कंप्यूटर की क्लास भी रहेगी आपकी, कंप्यूटर क्लास भी रहेगी आपका मैराथन के दौरान, कम से कम हम लोग छः या बारह घंटे क्लास आप लोग की रहेगी, ठीक है ना।